नमस्कार, स्वागत है आपका HCN News में। आपके साथ मैं हूं अनुष्ठा सिंह।
कोरोना की दूसरी लहर के बीच देश भयंकर संकट में घिरा हुआ है। देश में कोरोना वायरस के हर रोज रिकॉर्ड तोड़ मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे समय में एक बार फिर से देश में संपूर्ण लॉकडाउन की चर्चा तेज हो गई है। इंटरनेट मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्मों में देश में तेजी से बढ़ते कोरोना मामलों को लेकर एक बार फिर से संपूर्ण लॉकडाउन लगाने की चर्चा जोर पकड़ रही है। इसमें देश में 3 मई से लेकर 20 मई के बीच संपूर्ण लॉकडाउन के कई तरह के मैसेज वायरल हो रहे हैं। कोरोना के प्रसार को रोकने के लिए देश के अलग अलग राज्यों में कहीं लॉकडाउन, कहीं वीकेंड लॉकडाउन तो कहीं night curfew लागू किया जा रहा है। उसके लिए राज्य ने गाइडलाइंस भी जारी किए हैं, उसका असर भी देखने को मिल रहा है। Maharashtra में नए मामलों की संख्या में काफी कमी आई है। तो आइए आपको बताते हैं आपके राज्य में लॉकडाउन जैसे प्रतिबंधों की राज्य की क्या स्थिति है और उसके लिए क्या गाइडलाइन जारी किए गए थे। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए Maharashtra में लॉकडाउन को 15 दिनों के लिए बढ़ाया गया था, तो वहीं बिहार में night curfew शाम 6 बजे से लागू किया गया था। उत्तर प्रदेश में वीकेंड लॉकडाउन का दायरा बढ़ाया गया था। पंजाब में वीकेंड लॉकडाउन लगाया गया था। राजधानी Delhi में 2 मई तक के लिए लॉकडाउन बढ़ा दिया गया था। लेकिन 20 अप्रैल को देश के नाम संबोधन में पीएम मोदी ने इस बात की ओर साफ इशारा कर दिया था कि सरकार कहीं से लॉकडाउन लगाना नहीं चाहती है। पीएम मोदी ने कहा था कि वर्तमान स्थिति में हमें देश को लॉकडाउन से बचाना है। उन्होंने कहा था कि मैं राज्यों से अनुरोध करूंगा कि वो लॉकडाउन को अंतिम विकल्प के रूप में इस्तेमाल करें। लॉकडाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी चाहिए। तो वहीं केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों से कहा था कि कोरोना का संक्रमण कम करने के लिए वे पूरे राज्य में लॉकडाउन ना लगाएं। इसके बदले जिलों में और जहां पर दूसरी लहर का असर ज्यादा है वहां पर कड़ी से कड़ी उपाय करें। देश में बढ़ते कोरोना मामलों को देखते हुए आपकी इस पर क्या राय है? क्या संपूर्ण लॉकडाउन होना चाहिए या नहीं? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए HCN News. धन्यवाद।